Hello students, welcome to UP C S tally series का लेक्चर नंबर थर्टी है और आज हम इस वीडियो में जो अक्टूबर मंथ है इसकी सारी एंट्री कंप्लीट करेंगे, ठीक है। इनकी हम जो एंट्री है वो टैली में करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बाकी पिछले वीडियो में हमने पिछली एंट्री कर ली थी अगस्त सितंबर की और अभी हम अक्टूबर करेंगे। तो टैली यहाँ पर हमारे पास ऑलरेडी ओपन है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी जो कंपनी है वो भी case study 2 वाली जो है वो ओपन है। और अगर हम डिस्प्ले में जाके और डे बुक चेक करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डेट जो लगी है वो अगस्त की लगी है, ठीक है। तो हुआ कुछ ऐसा था कि जब पिछले वीडियो में हमने सितंबर की एंट्री चढ़ाई थी, ठीक है, सितंबर की एंट्री चढ़ाई थी तो डेट चेंज करना भूल गए थे, ठीक है। तो डेट चेंज करना भूल गए थे तो इससे होगा क्या, इससे हुआ ये कि जो सितंबर वाली एंट्री थी तो जब हमने डेट ही नहीं चेंज की तो वो सितंबर वाली एंट्री भी अगस्त में ही आके चढ़ गई, समझ गए ना। तो मतलब अगस्त की एंट्री प्लस सितंबर की एंट्री एक ही मंथ पर चढ़ गई, वो है अगस्त, ठीक है। तो अगस्त में सारी एंट्रियां यहाँ पर आप देख रहे हैं दिखा रही हैं, ठीक है। फिलहाल देखिए जब डेट हम नहीं चेंज करते हैं तो क्या होता है कि ट्रायल बैलेंस या किसी भी रिपोर्ट पे कोई असर नहीं होता है, ठीक है, नॉर्मली। बाकी अगर कोई एंट्री डेट से ही रिलेटेड है, जैसे इंटरेस्ट वगैरह अगर लग रहा है इंटरेस्ट, तो वहाँ पर तो डेट की भूमिका है, तो ऐसी एंट्रियाँ गलत हो जाती है, ठीक है। लेकिन नॉर्मली अभी तक हमने ऐसी कोई एंट्री नहीं की है जो डेट के ऊपर डिपेंड हो। तो यहाँ पर हमारी अभी तक की जो रिपोर्ट है, trial balance, profit and loss account, stock summary या जो भी है, वो डेट चेंज ना करने की वजह से गलत नहीं हुआ है, ठीक है। तो I think समझ गए होंगे। अभी तक तो फिलहाल कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप लोग हमेशा ध्यान रखें डेट ज़रूर चेंज करें, ठीक है। वैसे तो हर पर डे डेट चेंज होती है, लेकिन ये टैली एजुकेशनल वर्जन है, इसलिए आ, हर मंथ के स्टार्टिंग में डेट ज़रूर चेंज कर लिया करें, ठीक है। तो फिलहाल हम भूल गए थे तो कोई दिक्कत नहीं है। अब हम यहाँ पर डायरेक्ट अक्टूबर पे एंट्री करना शुरू कर देंगे, समझ गए ना। हम जब अभी अकाउंटिंग वाउचर में चलेंगे तो वहाँ पर अक्टूबर की डेट सेट करेंगे और वहाँ पर एंट्री करना शुरू कर देंगे। कोई कन्फ्यूजन? कोई कन्फ्यूजन नहीं, ऐसा भी आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो हम अकाउंटिंग वाउचर में चलते हैं और डेट चेंज करते हैं, ठीक है। तो अकाउंटिंग वाउचर में पहुँचे और यहाँ पर डेट चेंज करेंगे एक अक्टूबर, यानी कि एक माइनस दस, ठीक है। एक अक्टूबर यहाँ पर हमने सेट कर दी डेट, आप ऊपर देख सकते हैं एक अक्टूबर लग चुका है। और अब हम देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो यहाँ पर पहले क्वेश्चन में क्या है, mister Sharma paid cash five thousand four hundred to salary, मतलब चौवन सौ रुपये सैलरी इन्होंने दी है। सिंपल सी एंट्री है, इस एंट्री को करते हैं तो वाउचर पेमेंट हो जाएगा, डेबिट में आपका सैलरी हो जाएगा, सैलरी एक्सपेंसेस चौवन सौ रुपये दी है और क्रेडिट में आपका एस सी बी बैंक, और इस एंट्री को हमने एक्सेप्ट कर लिया। अगली एंट्री देखते हैं। यहाँ पर सॉरी यहाँ पर देखिए कैश था, चेक नहीं है, तो हम क्या करते हैं उसको सही करते हैं। कैसे, पेज अप बटन प्रेस करेंगे और ये एंट्री एडिटिंग मोड में आ जाएगी, जो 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 एंट्री हमने अभी भी की थी, ठीक है। तो यहाँ पर हम कैश सेलेक्ट करेंगे और ये फिर से एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। हो गई एंट्री। अगला क्वेश्चन है mister Sharma transfer fund electronically, ठीक है। तो यहाँ पर मिस्टर शर्मा ने क्या किया है, फंड यानी कि पैसा ट्रांसफर किया है, इलेक्ट्रॉनिकली यानी कि बैंक से ट्रांसफर किया है, ठीक है। पेटीएम से, नेट बैंकिंग से, कैसे भी ट्रांसफर किया होगा, लेकिन अगर पैसा ट्रांसफर किया है तो इसका सीधा मतलब बैंक से है, क्योंकि अगर ट्रांसफर किया पैसा तो पैसा कहाँ से कटेगा, बैंक से कटेगा, ठीक है।
तो मतलब बैंक हो जाएगी क्रेडिट, समझ गए ना, बैंक क्या हो जाएगी, क्रेडिट हो जाएगी। और यहाँ पर पे कितना किया है, चालीस हज़ार रुपये, किसको, अक्षय ट्रेडिंग को। और साथ में ये भी बता रहे हैं कि इन्होंने क्या किया है, फुल सेटलमेंट कर दिया है इन्होंने, यानी कि हमने, हमने यानी मिस्टर शर्मा ने क्या किया है, फुल सेटलमेंट कर दिया है, समझ गए ना। किस डेट का, यहाँ पर डेट भी दी गई है कि इस डेट का जो है फुल सेटलमेंट हो गया है। तो अब हम वापस चलते हैं और इसकी एंट्री करते हैं, तो आपको पता चल चुका होगा डेबिट में कौन हो गया, अक्षय ट्रेडिंग, क्योंकि वो पाने वाले वाउचर पेमेंट होगा, डेबिट में अक्षय ट्रेडिंग, ठीक है, अक्षय ट्रेडिंग कंपनी। तो आप यहाँ पर देखेंगे जो इनका अमाउंट है यहाँ पर नीचे आ गया, देखिए करंट बैलेंस चालीस हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये, समझ गए ना, चालीस हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये है। और हम पेमेंट यहाँ पर देखें कितना कर रहे हैं, पेमेंट कितना कर रहे हैं, चालीस हज़ार का कर रहे हैं। और साथ में ये भी बता रहे हैं कि फुल सेटलमेंट कर रहे हैं, तो इसका मतलब चार सौ पच्चीस रुपये कहाँ गया, डिस्काउंट हो गया, समझ गए ना। तो ये डिस्काउंट कहाँ जाएगा, क्या ये डिस्काउंट एक्सपेंसेज है या फिर डिस्काउंट इनकम है? तो ये डिस्काउंट इनकम है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमें क्या हुआ है, डिस्काउंट मिल रहा है, समझ गए ना। तो ये डिस्काउंट रिसीव्ड हो जाएगा, डिस्काउंट रिसीव्ड, और ये किस में जाएगा, इनडायरेक्ट इनकम में, क्योंकि ये हमारी इनकम हो रही है, ध्यान रखना। अगर हम मतलब हम पैसा किसी से ले रहे होते और डिस्काउंट होता वो एक्सपेंसेज होता है, लेकिन अभी हमें देना कितना था, चालीस हज़ार चार सौ पच्चीस, और दे रहे हैं चालीस हज़ार, इसका मतलब डिस्काउंट यानी इनकम हो गई। तो यहाँ पर हम इसके एंट्री करते हैं, ठीक है। तो एक बार तो डेबिट में अक्षय ट्रेडिंग कंपनी हो जाएंगे चालीस हज़ार, और क्रेडिट में यहाँ पर देखिए क्या होगा, क्रेडिट में आपका होगा डिस्काउंट रिसीव्ड, समझ गए। तो डिस्काउंट रिसीव्ड का लेजर देखते हैं पहले से बना है, नहीं, डिस्काउंट रिसीव्ड का लेजर पहले से नहीं बना, मैं बनाना है तो यहाँ पर अल्ट के साथ सी और डिस्काउंट रिसीव्ड का लेजर बना लेंगे, ठीक है। डिस्काउंट रिसीव्ड, और ये अंडर किसके जाएगा, इनडायरेक्ट इनकम के जाएगा, इनडायरेक्ट इनकम, और यहाँ पर इसे हम एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। डिस्काउंट कितना हुआ, चार सौ पच्चीस रुपये हुआ है सिर्फ। क्रेडिट में आपका कौन होगा, क्रेडिट में होगा बैंक, क्योंकि यहाँ पर हमने क्या किया है, फंड ट्रांसफ़र किया है, मतलब बैंक से ही लेन देन हुआ है, ठीक है। तो ये एंट्री आपकी हो गई, सिंपल सी एंट्री थी, डिस्काउंट रिसीव्ड हुआ था और वो क्रेडिट होगा क्योंकि इनकम हुई है, इनकम हमेशा क्रेडिट होती है, ठीक है। एक्सेप्ट कर लेंगे, एंट्री हो गई। अगली एंट्री है mister Sharma paid cash three thousand to rent, और फिर उसके बाद है पेड कैश नौ सौ पचास टुवर्ड ऑफिस एक्सपेंसेस। दोनों एंट्री को एक में कर देते हैं क्योंकि दोनों कैश में है। रेंट दिया तीन हज़ार रुपये, वाउचर पेमेंट ही रहेगा, रेंट एक्सपेंसेस तीन हज़ार रुपये, और फिर दूसरी बार डेबिट होगा ऑफिस एक्सपेंसेस, ऑफिस एक्सपेंसेस आपका कितना है, नौ सौ पचास रुपये, ठीक है। और क्रेडिट में आपका क्या है, कैश है, तो ये हो गया कैश और एंट्री हमने एक्सेप्ट कर ली। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है mister Sharma purchase item from Akshay trading company on credit, मतलब अक्षय ट्रेडिंग से खरीदा है और उधार खरीदा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये देखते हैं कि क्या ये जो आइटम है ये पहले से क्रिएट हो चुके हैं, पहले आए हैं कि नहीं आए, ठीक है। तो ये देखते हैं, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर ये जो सभी आइटम है ये नए हैं, ठीक है, मतलब ये नए आइटम है, ये हमें बनाने होंगे, ठीक है। और इसमें से ये वाला देखिए ऑयल है, ठीक है, ये एक दो तीन, ठीक है।
और यहाँ पर ये हो गया आपका चार, ठीक है। ये चारों क्या है, ऑयल है, यानी कि हेयर ऑयल जो हमने पहले बनाया था, इसका नाम, इसका जो ग्रुप है वो बन चुका है हेयर ऑयल का। और ये आपका पाउडर है, ठीक है, और ये भी आपका क्या है, ये भी आपका पाउडर ही है, ठीक है, और ये भी आपका पाउडर है, ठीक है। तो ये तीनों पाउडर हैं। तो ग्रुप तो हमारे पास ऑलरेडी बने, सिर्फ आइटम क्रिएट करने हैं। तो एक चीज़ यहाँ पर फिर से क्लियर कर देते हैं, ये चार आइटम जो हैं आपके, ये जाएंगे हेयर ऑयल में, ठीक है, हेयर ऑयल में, और ये तीनों आइटम जाएंगे पाउडर वाले ग्रुप में, क्योंकि ये तीनों पाउडर से रिलेटेड है और वो हेयर ऑयल से। कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं। बाकी एंट्री परचेज की आपको अच्छे से करना आता है, तो चलिए इसकी एंट्री करते हैं। तो यहाँ पर वाउचर लगा लिया परचेज, परचेज पार्टी नेम में क्या हो जाएगा, अक्षय ट्रेडिंग कंपनी, क्योंकि यहाँ पर हम अक्षय ट्रेडिंग कंपनी से खरीद रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पर परचेज लेजर में परचेज हो जाएगा, purchase account, name of item, पहला आइटम कौन सा है, तो यहाँ पर आपके पास जो पहला आइटम है तो ये है बजाज आलमंड ड्रॉप्स, ठीक है। तो ये सारे आइटम हम फटाफट क्रिएट कर लेते हैं। आपको अच्छे से पता है कि क्रिएट कैसे किया जाता है, नहीं पता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, फिलहाल तो आपको पता होगा, ठीक है। तो वीडियो को यहाँ पर हम पॉज करके और सारे आइटम जो हैं वो क्रिएट कर लेते हैं, फिर आपको एक बार दिखा देंगे। तो ये यहाँ पर आपका कंप्लीट हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जितने भी आइटम थे ये सारे आइटम हमने यहाँ पर क्रिएट कर लिए हैं और इसका जो टोटल अमाउंट है वो बाईस हज़ार सौ रुपये है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका भी जो टोटल है वो बाईस हज़ार सौ रुपये है, ठीक है। तो इस एंट्री को हम एक्सेप्ट करते हैं। I think समझ में तो आ ही चुका होगा। ये जो आइटम हमने चार बनाए थे ये हेयर ऑयल में गए थे और ये तीनों जो बनाए थे ये पाउडर में गए थे, ठीक है। आप बना सकते हैं, कोई कन्फ्यूजन नहीं। चलिए इसको हम एक्सेप्ट करते हैं। ये एंट्री हमने एक्सेप्ट कर ली और अगली एंट्री देखते हैं। अगली एंट्री में mister Sharma sold following item to Aastha general store on credit, ठीक है। आस्था जनरल स्टोर को इन्होंने बेचा है और सेल किया है वो भी उधार, ठीक है। ये चार आइटम है, तो यहाँ पर वाउचर हो जाएगा आपका सेल्स और पार्टी नेम में, पार्टी नेम में यहाँ पर आपका होगा आस्था, ठीक है। तो यहाँ पर आस्था का लेजर नहीं बना है, बनाना पड़ेगा, अल्ट के साथ सी और आस्था का लेजर बना लेते हैं, ठीक है। आस्था जनरल स्टोर अंडर जाएंगे सन्ड्री डेबिटर के, क्योंकि इनको हम उधार दे रहे हैं तो सन्ड्री डेबिटर होंगे और इस एंट्री को हम एक्सेप्ट करते हैं। चलिए इसको हम एक्सेप्ट करते हैं और सेल्स लेजर में सेल्स अकाउंट होगा। आइटम तो क्रिएट होंगे नहीं, आपको पता ही है। यहाँ पर आइटम क्या है, बजाज आलमंड ड्रॉप हंड्रेड एम एल है। तो ये आइटम जो है ये हम फटाफट यहाँ पर चढ़ा लेते हैं। अब तो यहाँ पर हमने सारे आइटम जो हैं ये यहाँ पर डाल दिए हैं और इसका जो अमाउंट है वो टोटल दस हज़ार सौ रुपये है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल अमाउंट दस हज़ार सौ रुपये है, ठीक है। तो ये एंट्री भी हो गई, इसको भी हम एक्सेप्ट करते हैं। सिंपल एंट्रियाँ हैं क्योंकि एक बार आपको अच्छे से समझ लेना है और उसके बाद तो वही चीज़ें बस रिपीट होती रहती हैं, ठीक है। तो काफ़ी आसान है। आगे बढ़ते हैं, देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है mister Sharma purchase item from Pooja trading company on credit. फिर से यहाँ पर परचेज किया है और किससे किया है, पूजा ट्रेडिंग कंपनी से इन्होंने जो आइटम है वो खरीदे हैं और आपके जो आइटम है वो ये रहे और ये सारे आइटम जो हैं ये क्रिएट होंगे, ठीक है, क्योंकि ये सारे आइटम जो हैं वो न्यू हैं।
और अब हमें देखना ये है कि जो आइटम है वो क्रिएट होंगे तो ग्रुप इनका कौन सा होगा, ठीक है। तो यहाँ तक जो है ये आपके होंगे स्प्रे। देखिए यहाँ पर ये सब क्या है, स्प्रे हैं, ठीक है। तो ये जाएंगे आपके बॉडी स्प्रे में, सारे स्प्रे हैं बॉडी स्प्रे में जाएंगे। ये भी आपका स्प्रे ही है, परफ्यूम है यानी बॉडी स्प्रे है, ठीक है। और बाकी ये जो आपके चारों आइटम हैं ये हैं आपके टूथपेस्ट, ठीक है। ये आपके क्या है, टूथपेस्ट है। तो यहाँ पर ये टूथपेस्ट में जाएंगे। तो यहाँ पर दो ग्रुप यूज हुए हैं, एक तो बॉडी स्प्रे और दूसरा टूथपेस्ट, ठीक है। तो आइटम तो सारे क्रिएट करने हैं, तो चलिए आइटम क्रिएट करते हैं फटाफट और वीडियो को यहाँ पर हम पॉज कर देते हैं, ठीक है। तो पहले तो एंट्री कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए डेबिट क्रेडिट क्या होगा। तो यहाँ पर पूजा ट्रेडिंग कंपनी का भी लेजर बनेगा और ये जाएंगे आपके सन्ड्री क्रेडिटर में, क्योंकि यहाँ पर हम उधार माल खरीद रहे हैं, ठीक है। तो इसकी एंट्री करते हैं। परचेज वाउचर यहाँ पर लगाते हैं और परचेज वाउचर में आपका पार्टी नेम है पूजा ट्रेडिंग कंपनी, तो पूजा का लेजर नहीं बना है। अल्ट के साथ सी बटन और पूजा का लेजर बनाते हैं। पूजा ट्रेडिंग कंपनी अंडर जाएंगे सन्ड्री क्रेडिटर, सन्ड्री क्रेडिटर, ठीक है। और यहाँ पर परचेज हो जाएगा और जो आइटम है आपके वो ये रहे। और वीडियो को यहाँ पर हम पॉज करते हैं, सारे आइटम क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सारे आइटम जो हैं वो क्रिएट कर लिए हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सारे आइटम हमने क्रिएट कर लिए हैं, ठीक है। तो इसमें जो ऊपर के आइटम है ये आपके बॉडी स्प्रे में जाएंगे जब आप बनाएंगे इनको बॉडी स्प्रे में, और ये वाले जो आइटम है ये आपके टूथपेस्ट में चले जाएंगे, ठीक है। तो कोई कन्फ्यूजन नहीं है, इसको हम एक्सेप्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम एंटर करते हैं और इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए अभी जो हम आइटम क्रिएट कर रहे हैं ये आपको इसलिए नहीं दिखा रहे क्योंकि आपको आइटम क्रिएट करना अच्छे से आ चुका है, इसलिए हम नहीं दिखाते हैं, ठीक है, ताकि वीडियो जो है वो ज़्यादा बड़ा ना हो, आपको समझ में भी आए और ख़ुद से प्रैक्टिस करें, ठीक है। फिर भी अगर कोई कन्फ्यूजन है, कुछ समझ नहीं आता है कि कौन सा आइटम कैसे क्रिएट हुआ, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, तो हम अगले वीडियो में आपका जो डाउट है वो क्लियर कर देंगे। और अगला क्वेश्चन है mister Sharma paid cash eleven hundred toward electricity expenses और आठ सौ पचास रुपये कन्वेंस एक्सपेंसेस, ठीक है। तो दोनों एंट्री को एक साथ कर देते हैं क्योंकि दोनों ही कैश में है। बिजली का बिल दिया है, इलेक्ट्रिसिटी बिल ग्यारह सौ रुपये है, वाउचर पेमेंट हो जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेज आपका हो जाएगा ग्यारह सौ रुपये। और दूसरी बार यहाँ पर डेबिट होगा, दूसरी बार डेबिट क्या है, कन्वेंस एक्सपेंसेज है आठ सौ पचास रुपये, ठीक है, कन्वेंस एक्सपेंसेज आठ सौ पचास रुपये और क्रेडिट में कैश एंट्री एक्सेप्ट हो गई, ठीक है। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर मिस्टर शर्मा ने फिर से सोल्ड किया है, तो यहाँ पर इस एंट्री को करते हैं। Mister Sharma sells following item to Aastha general store in cash, ठीक है। आस्था जनरल स्टोर को इन्होंने क्या किया है, सेल किया है और भी कैश में, ठीक है। तो यहाँ पर वाउचर लगाएंगे हम सेल्स यानी एफ एट, और पार्टी नेम में आपका क्या हो जाएगा, पार्टी नेम में कैश होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमने क्या किया है, नगद बेचा है, इन कैश यानी कि नगद है, ठीक है। तो पार्टी नेम में आपका हो जाएगा कैश और इसे हम एक्सेप्ट करते हैं। और सेल्स लेजर में आपका हो जाएगा सेल्स। नेम ऑफ आइटम, कौन कौन से आइटम बेचे हैं देखिए, तो यहाँ पर इन्होंने पांच आइटम सेल किए हैं और ये आइटम जो है यहाँ पर हम फटाफट चढ़ा देते हैं वीडियो को पॉज करके।
तो यहाँ पर मैंने सारे आइटम जो है ये लिस्ट इसकी पूरी कंप्लीट कर दी। यहाँ पर ये आइटम इतने सेल किए गए हैं। इसका टोटल अमाउंट आप देख सकते हैं तैंतालीस हज़ार है और यहाँ पर जो आ रहा है वो भी आपका तैंतालीस हज़ार ही है, ठीक है। चलिए इस एंट्री को एक्सेप्ट करते हैं। अगली एंट्री देखते हैं क्या है। अगली entry mister Sharma issue a cheque fourteen thousand two hundred Raj furniture के लिए। यहाँ पर चेक इशू किया है, मतलब पेमेंट किया है, वाउचर पेमेंट हो जाएगा, डेबिट में राज फर्नीचर हो जाएंगे, ठीक है। राज फर्नीचर नहीं, शायद राज ट्रेवल्स हैं, कौन है देखते हैं, नहीं राज फर्नीचर ही है, तो राज फर्नीचर हाउस, ठीक है। कितना है, चौदह हज़ार दो सौ रुपये। और क्रेडिट में क्या है, चेक इशू किया है यानी कि बैंक हो जाएगी, एस सी बी बैंक, ठीक है। और ये एंट्री हो गई। अगली एंट्री देखते हैं। अगला क्वेश्चन है mister Sharma received amount. Mister Sharma ने क्या किया है, अमाउंट प्राप्त किया यानी पैसा मिला है। कितना मिला है, पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये मिला है। किससे मिला है, श्री राम ट्रेडर से मिला है। कैसे मिला है, ये मिला है बैंक ट्रांसफ़र यूजिंग नेफ्टी, ठीक है। यहाँ पर नेफ्ट का इन्होंने यूज किया है और इससे पैसा ट्रांसफ़र हुआ है। तो कुल मिला के पैसा जो है वो बैंक में गया है। तो और दिया किसने, श्री राम ने दिया है। तो वाउचर हो जाएगा यहाँ पर आपका रिसीव्ड और क्रेडिट में होंगे श्री राम, क्योंकि यहाँ पर श्री राम जो है वो दे रहे हैं। और इनका अमाउंट कितना है, तो इनका जो अमाउंट है वो पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये है। और डेबिट में आपका क्या हो जाएगा, डेबिट में आपका एस सी बी बैंक हो जाएगा, ठीक है, एस सी बी बैंक। और ये एंट्री हमने एक्सेप्ट कर ली, ठीक है, एक्सेप्ट हो गई। अगली एंट्री देखते हैं। अगली एंट्री है mister Sharma issue a cheque twenty two thousand six hundred to Ajay traders in full settlement of account, ठीक है। यहाँ पर फुल सेटलमेंट किया गया और कितना चेक इशू किया है, बाईस हज़ार छः सौ रुपये का। किसके लिए, अजय ट्रेडर्स के लिए, ठीक है। तो इस एंट्री को करते हैं यहाँ पर। तो वाउचर यहाँ पर आपका हो जाएगा पेमेंट, क्योंकि हम भुगतान कर रहे हैं और किसको कर रहे हैं, अजय ट्रेडर्स को, ठीक है। तो यहाँ पर अजय ट्रेडर्स, तो यहाँ पर आप देखेंगे इनका अमाउंट कितना आ रहा है, बाईस हज़ार छः सौ रुपये, समझ गए, बाईस हज़ार छः सौ रुपये। और पेमेंट ये कितना कर रहे हैं, बाईस हज़ार छः सौ ही कर रहे हैं, मतलब ये फुल सेटलमेंट कर रहे हैं, इसमें कोई डिस्काउंट वगैरह नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया आपका अजय ट्रेडर्स, ठीक है। और अमाउंट बाईस हज़ार छः सौ रुपये हो जाएगा। क्रेडिट में आपका यहाँ पर हो जाएगा एस सी बी बैंक, क्योंकि चेक इशू किया है। और इस एंट्री को हम एक्सेप्ट कर लेंगे। एक बार और चेक कर लेते हैं सही है कि नहीं। तो बाईस हज़ार छः सौ रुपये अजय ट्रेडर्स हो गए और डेबिट हो गए, क्रेडिट में हमारा चेक हो गया यानी बैंक हो गई, ठीक है। सही है एंट्री, बिल्कुल सही है, और इसे हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। और अगला क्वेश्चन, तो अगला क्वेश्चन नहीं है, यहाँ पर अक्टूबर की जो एंट्री है वो हमने कंप्लीट कर ली है। और अब हम अक्टूबर का जो ट्रायल बैलेंस है उसे देखते हैं, ठीक है। तो ट्रायल बैलेंस देखने के लिए आपको वापस आना है, पता है डिस्प्ले में जाके ट्रायल बैलेंस में ये आपका ट्रायल बैलेंस है। इस ट्रायल बैलेंस का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उसके बाद इसे मैच कीजिए अपने ट्रायल बैलेंस के साथ, बिल्कुल सही आना चाहिए इसी तरह से एग्जैक्टली। और बाकी आपको तो सब हर एक चीज़ पता ही हो गई है, स्टॉक समरी कैसे देखते हैं और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ठीक है, और बैलेंस शीट, तो ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। चलिए तो इसी के साथ हम फटाफट देख लेते हैं नवंबर की एंट्री इसी वीडियो में, ठीक है। अक्टूबर और नवंबर दोनों इसी वीडियो में हम देखेंगे। तो नवंबर की एंट्री भी हम फटाफट कर लेते हैं क्योंकि वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाएगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर जो नवंबर में क्वेश्चन है, Mister Sharma received a cheque ten thousand hundred from Aastha general store, ठीक है, in full settlement on bill dated, ठीक है। तो यहाँ पर दस हज़ार सौ रुपये जो है वो चेक मिला है इसका और आस्था जनरल ने दिया है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम डेट चेंज करते हैं, अकाउंटिंग वाउचर में गया डेट चेंज की एक ग्यारह, ठीक है, नवंबर है एक ग्यारह, और वाउचर हो जाएगा यहाँ पर देखते हैं क्या हुआ है। मिस्टर शर्मा रिसीव्ड, मतलब रिसीव किया नहीं प्राप्त किया है, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा वाउचर रिसीव्ड, क्रेडिट में यहाँ पर आपके हो जाएंगे आस्था, ठीक है, आस्था जनरल स्टोर। और ये कितना पेमेंट इनका है, दस हज़ार सौ रुपये है, और ये दे कितना रहे हैं, ये दे रहे हैं दस हज़ार सौ रुपये ही, मतलब कोई डिस्काउंट नहीं हुआ। और यहाँ पर टोटल दस हज़ार सौ रुपये हो जाएगा आपका। और डेबिट में यहाँ पर आपका हो जाएगा एस सी बी बैंक, क्योंकि यहाँ पर हमें चेक मिल रहा है, ठीक है, और ये एंट्री आपकी हो गई। अगली entry Mister Sharma deposit cash fifty thousand into bank. Mister Sharma ने क्या किया यहाँ पर, मतलब शर्मा ने पचास हज़ार रुपये बैंक में जमा किए हैं, तो वाउचर पेमेंट हो जाएगा, डेबिट में आपका हो जाएगा बैंक, सॉरी वाउचर यहाँ पर कंट्रा होगा और क्रेडिट में आपका यहाँ पर होगा कैश, क्योंकि पचास हज़ार रुपये बैंक में जमा किया जा रहा है, और डेबिट में एस सी बी बैंक क्योंकि वो पाने वाली है, ठीक है। तो ये हमने पचास हज़ार रुपये जमा कर दिए, ठीक, ये एंट्री हो गई। और उसके बाद है Mister Sharma paid cash three thousand toward rent, rent दिया है तो यहाँ पर वाउचर हो जाएगा पेमेंट और डेबिट में आपका हो जाएगा रेंट। यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ आपको बता दें, देखिए जब भी हम वाउचर यहाँ पर लगाते हैं, ठीक है, देखिए वाउचर पेमेंट लगा हुआ है तो ये वाउचर नंबर बताता है थर्टी एट है। इसका मतलब कि अभी तक हम पेमेंट वाउचर पे थर्टी सेवन ट्रांजेक्शन कर चुके हैं, समझ गए ना, थर्टी सेवन ट्रांजेक्शन कर चुके हैं, और ये कौन सा है, थर्टी एट है, ठीक है। अब अगर आप टैली में जो हमने बुक में क्वेश्चन देखे, एक अप्रैल से स्टार्ट किया था और अभी अक्टूबर हो गया है, तो इसके बीच में अगर पेमेंट वाउचर की एंट्री चेक करेंगे तो हो सकता है कि इससे ज़्यादा निकले, हो सकता है पचास के आसपास हो या पैंतालीस हो, लेकिन वाउचर नंबर थर्टी एट ऐसा इसलिए दिखा रहा है क्योंकि हमने, आपको पता होगा कई सारी एंट्रियाँ एक ही वाउचर पे कर दी हैं। याद होगा डेबिट में कन्वेंस एक बार, ऑफिस एक्सपेंसेस एक बार, मतलब दो तो दो दो तीन तीन एंट्रियाँ एक में कर दी, तो वाउचर तो एक ही हुआ ना। और अगर आप काउंटिंग करेंगे जाके तो वहाँ पर आपको क्या होगा, वहाँ पर आपकी संख्या ज़्यादा होगी क्योंकि वहाँ पर अलग अलग काउंट करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर ये जो वाउचर नंबर दिखाता है, अगर आप रियल में वर्क कर रहे हैं तो सही तरीके से, तो यहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है कि हमने अभी तक कितने पेमेंट किए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये थर्टी एट दिखा रहा है। अगर हम यहाँ पर वाउचर चेंज करें, एफ फोर लगाएं तो देखेंगे आप ये पाँच वाउचर नंबर पाँच दिखा रहा है, मतलब अभी तक हमने चार ट्रांजेक्शन कंट्रा वाउचर पे किए हैं। रिसिप्ट पर हमने किए हैं चार ही रिसिप्ट पर भी किए हैं। और अगर हम बात करें जनरल वाउचर की तो पाँच एंट्री यानी चार ही जनरल वाउचर पे किए हैं। और सेल्स हमने किया है छः बार, यानी सातवीं एंट्री है ये। और परचेज हमने किया है छः बार, ठीक है। सबसे ज़्यादा हमने पेमेंट ही किया है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल तो यहाँ पर देखते हैं कौन सी एंट्री थी, भूल गए।
तो यहाँ पर आपकी एंट्री थी, मिस्टर शर्मा ने रेंट दिया था, ठीक है। तो रेंट वाली एंट्री करते हैं क्योंकि वो पचास हज़ार वाली एंट्री देखिए हो गई, हाँ पचास हज़ार वाली एंट्री हो चुकी है, रेंट वाली करनी है तो वाउचर पेमेंट हो जाएगा, डेबिट में आपका रेंट हो जाएगा, रेंट एक्सपेंसेस कितना दिया है, तीन हज़ार रुपये दिया है, और क्रेडिट में आपका यहाँ पर हो जाएगा कैश, और इस एंट्री को हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है mister Sharma sold following item Guru Kripa general store on credit, ठीक है। गुरु कृपा से इन्होंने क्या किया है, सोल्ड किया है, उनको सोल्ड किया है, उधार बेच दिया है। तो यहाँ पर इसकी एंट्री करते हैं, सिंपल सी एंट्री है सेल्स की, वाउचर हो जाएगा सेल्स, और पार्टी नेम में कौन होंगे, गुरु कृपा, ठीक है। उनका लेज़र बनेगा तो यहाँ पर हम लेज़र बनाते हैं, तो यहाँ पर इनका लेज़र बन गया। अंडर ये जाएंगे सन्ड्री डेबिटर के, क्योंकि उनको हम उधार बेच रहे हैं, ठीक है, सन्ड्री डेबिटर, और ये एंट्री हमने मतलब लेज़र जो है वो एक्सेप्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर सेल्स अकाउंट हो जाएगा। नेम ऑफ आइटम में कौन सा बेचा, तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये सारे आइटम एक बार माइंड में इसको नोट कर लीजिए, और अब यहाँ पर हम इसको चढ़ाते हैं, ठीक है। तो कोलगेट मैक्स फ्रेश डेढ़ सौ, तो यहाँ पर सारे आइटम की जो लिस्ट है वो हमने यहाँ पर चढ़ा दी है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैच करा सकते हैं। तो यहाँ पर हम इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लेते हैं, एक्सेप्ट हो गई। अगली एंट्री देखते हैं क्या है। तो अगली entry mister Sharma paid cash six thousand for salary, मतलब सैलरी दी है, तो सिंपल सी एंट्री है, यहाँ पर कैश में दिया है, तो वाउचर हो जाएगा पेमेंट, डेबिट में जाएगा सैलरी एक्सपेंसेज, और अमाउंट कितना है, छः हज़ार रुपये है, और क्रेडिट में आपका कैश हो जाएगा, एंट्री एक्सेप्ट हो गई। अगला question, mister Sharma received a bill five thousand from Jayashree travels, ठीक है। तो बिल क्यों प्राप्त हुआ आपको पता है, ये एंट्री जनरल वाउचर पे जाएगी, डेबिट में होगा ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस, क्योंकि यहाँ पर हमने ट्रैवल किया है, वही बिल आया है हमारा पाँच हज़ार रुपये का, क्रेडिट में जयश्री ट्रेवल्स, और एंट्री हमने एक्सेप्ट कर ली, ठीक है। और उसके बाद अगली एंट्री जो है वो मिस्टर शर्मा पेड कैश नौ सौ पचास ऑफिस एक्सपेंसेस, तो यहाँ पर वाउचर पेमेंट डेबिट में ऑफिस एक्सपेंसेस हो जाएगा नौ सौ पचास रुपये, और क्रेडिट में आपका कैश हो जाएगा, ठीक है। अगली एंट्री देखते हैं। अगली एंट्री है mister Sharma sold following item to Shri Ram traders on credit, ठीक है। मिस्टर शर्मा ने क्या किया है, श्री राम ट्रेडर्स को यहाँ पर ये सारे आइटम बेच दिए हैं ऑन क्रेडिट, यानी कि उधार बेचे हैं, ठीक है। तो इस एंट्री को हम फटाफट कर लेते हैं। तो उधार बेचे हैं और किसको बेचे हैं, श्री राम ट्रेडर्स को, तो वाउचर हो जाएगा आपका सेल्स, और पार्टी नेम में होंगे आपके श्री राम ट्रेडर्स, ठीक है, श्री राम ट्रेडर्स हो जाएंगे। और यहाँ पर हम इसे कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करते हैं, सेल्स और नेम ऑफ आइटम, यहाँ पर आपका आइटम नेम क्या है, तो यहाँ पर आपके ये सारे आइटम कंप्लीट हैं। तो यहाँ पर आइटम तो आपको क्रिएट करना ही नहीं, पता ही है, बस हमें यहाँ पर क्या करना है, इन सभी आइटम को वहाँ पर चढ़ा देना है, ठीक है। तो वीडियो को हम पॉज करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने सारे आइटम जो है यहाँ पर चढ़ा दिए हैं, ठीक है। और इस एंट्री को भी हम एक्सेप्ट करते हैं और उसके बाद अगली एंट्री देखते हैं। अगली एंट्री में भी यहाँ पर सोल्ड किया गया है, माल को बेचा गया है। तो अगली एंट्री में जो सोल्ड किया गया है ये रॉयल गिफ्ट सेंटर को सोल्ड किया है, इन कैश यानी नगद बेचा है, ठीक है। तो ये चार पांचों आइटम जो हैं नगद बेचे गए हैं, तो इसकी एंट्री हम फटाफट कर लेते हैं। वाउचर यहाँ पर आपका सेल्स ही होगा, ठीक है। और पार्टी नेम में यहाँ पर आपके हो जाएंगे कैश, ठीक है। पार्टी नेम में कैश होगा क्योंकि यहाँ पर अब देखिए ये जो डिस्पैच डिटेल आ जाती है, इसे अगर आप डायरेक्टली हटाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कंट्रोल के साथ ए बटन कर दिया करें, ठीक है। कंट्रोल से क्या होता है, एक्सेप्ट हो जाता है। और फिर सेल्स अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पर नेम ऑफ आइटम में यहाँ पर कौन कौन से आइटम हैं, तो आइटम देख लेते हैं कौन कौन से हैं। तो ये सभी आइटम जो है यहाँ पर हम फटाफट चढ़ा देते हैं। तो यहाँ पर जो हमने सारे आइटम थे ये चढ़ा दिए हैं कंप्लीट, जो रॉयल गिफ्ट सेंटर को बेचा गया था इन कैश में, ठीक है। तो इस एंट्री को हम एक्सेप्ट कर लेते हैं और अगली एंट्री देखते हैं। तो अगली एंट्री में भी मिस्टर शर्मा ने सोल्ड किया है, वो भी इन कैश यानी नगद बेचा है, ठीक है। तो ये भी एंट्री हम कर देते हैं फटाफट, लास्ट एंट्री है। तो यहाँ पर वाउचर सेल्स ही होगा, डेबिट में आपका पता है पार्टी नेम में कौन हो जाएगा, कैश हो जाएगा, ठीक है। पार्टी नेम में कैश हो गया, यहाँ पर कंट्रोल ए किया और सेल्स अकाउंट और आइटम की लिस्ट यहाँ पर हम चढ़ा देते हैं। तो यहाँ पर ये सारे आइटम भी हमने चढ़ा दिए हैं, ठीक है। तो इस एंट्री को भी हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपका जो नवंबर मंथ था वो क्लियर हो चुका है। इस वीडियो में हमने अक्टूबर और नवंबर दोनों मंथ क्लियर किए हैं। अब इसका हम नवंबर का जो ट्रायल बैलेंस है उसको भी आपको दिखा देते हैं, ठीक है। वापस आते हैं और यहाँ पर डिस्प्ले ट्रायल बैलेंस और ये आपका जो है नवंबर का ट्रायल बैलेंस है, ठीक है, जो कि बिल्कुल सही है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें और अपने ट्रायल बैलेंस के साथ मैच करें। और बाकी यहाँ पर आप प्रॉफिट एंड लॉस देख सकते हैं, ठीक है, और बैलेंस शीट, ये सारी डिटेल आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। और दिसंबर मंथ जो है इसे हम अगली वीडियो में देखेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.